नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी नोटिफिकेशन जो आपकी post code 903 HPJOA का रिज़ल्ट यहाँ पर अनाउंस कर दिया गया है हमीरपुर चयन बोर्ड के द्वारा। जी हाँ, इसमें टोटल 82 पोस्टें थी, 36 जनरल की और बाकी आप देख सकते हैं किन किन कैटेगरी की कौन कौन सी पोस्ट थी। तो इसका रिज़ल्ट यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया है हमीरपुर चयन बोर्ड के द्वारा। 19 दिसंबर को ये टेस्ट कंडक्ट किया गया था और इसका रिज़ल्ट 21 अप्रैल 2022 को यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है। इसमें मैं आपको बता दूं इकतालीस हज़ार छः सौ पैंसठ एप्लीकेशंस जो है प्रोविजनली एडमिट किए गए थे एग्ज़ाम देने के लिए। और इसमें भी अगर मैं बात करूं तो बीस हज़ार आठ सौ तैंतीस कैंडिडेट्स ने केवल ये एग्ज़ाम अपीयर किया था और उसमें से आउट ऑफ द टोटल सोलह हज़ार दो सौ सात कैंडिडेट्स में से 842 कैंडिडेट्स जो है वो सक्सेसफुली एडमिट किए गए हैं, शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं। आगे अपनी फाइनल जो आपकी ये TYPING TEST होने, स्किल टेस्ट होगी, उसके लिए 842 कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट किया गया है। तो जिन बच्चों ने बहुत अच्छे से तैयारी करी थी, बहुत मेहनत करी थी, I hope hope for the best कि उनका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए और इस CUTOFF लिस्ट में उनका रोल नंबर ज़रूर आए। तो इसके लिए आप सभी को ऑल द बेस्ट। और इसमें एक और बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि जो आपका TYPING TEST कंडक्ट होने वाला है वो 5 से 7 मई को यहाँ पर एचपी हमीरपुर बोर्ड के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। 5 से 7 मई, कोई ज़्यादा समय नहीं दिया गया है चयन बोर्ड के द्वारा, तो इसमें आपको अटेंटिव रहना पड़ेगा। अगर आपके अच्छे मार्क्स बन रहे हैं तो आप ज़रूर टाइपिंग की ओर विशेष ध्यान दें। अगर आपका इस लिस्ट में भी अगर आपका नाम आया है, रोल नंबर आया है, तो तब भी आप इस चीज़ को लाइटली न लें, क्योंकि टाइम समय जो है बहुत कम है। कुछ बच्चे एग्ज़ाम जब ये CUTOFF आती है उसके बाद तैयारी करना स्टार्ट करते हैं TYPING TEST के लिए, लेकिन अगर आपकी पहले से थोड़ी अच्छी तैयारी है तो आप ज़रूर इसको थोड़ा सीरियसली लें और TYPING TEST की तैयारी ज़रूर अच्छे से करें। और इसके साथ साथ एक और चीज़ यहाँ पर मैं इंक्लूड करना चाहूँगा आपके साथ कि आप एक बार जो अपने आपके मार्क्स बन रहे हैं फाइनल आंसर की के अनुसार, वो ज़रूर आप इसमें देखें, क्योंकि अभी रिवाइज्ड फाइनल आंसर की रिलीज़ की गई हुई है, रिलीज़ की गई है HPSSB बोर्ड हमीरपुर के द्वारा। आपके कितने मार्क्स पहले बन रहे थे अपनी आंसर की, उसको एक बार फाइनल आंसर की के साथ मैच करें, क्योंकि यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पर गलत भी हुए हैं।
और आपके न्यू आंसर की के साथ कितने क्वेश्चन जो है वो मैच हो रहे हैं, उन चीज़ों को आप एक बार दोबारा से रिवाइज कर दें। और आपके फाइनल मार्क्स उसके बाद कितने बन रहे हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, ताकि इस चीज़ का एक पता लग जाए कि फाइनल CUTOFF या मिनिमम CUTOFF कितनी गई है, क्योंकि इसे एक थोड़ा सा आइडिया ओवरव्यू हो जाता है कि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, कितने कम तक ये फाइनल आंसर की या फाइनल CUTOFF जो कितनी मिनिमम तक यहाँ पर गई है। तो ये एक बार आप ज़रूर इस चीज़ को देखें, अपनी पुरानी आंसर की जो रिलीज़ की थी हमीरपुर बोर्ड के द्वारा वो दोबारा से यहाँ पर रिवाइज़ की गई है। आप इसको ऑफिशियल वेबसाइट से हमीरपुर बोर्ड की वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और आगे फर्दर आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं न्यू आंसर की के अनुसार वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें, ताकि एक मिनिमम CUTOFF का पता लग जाए कि इतनी इस कैटेगरी की मिनिमम CUTOFF गई है। और <clears throat> ये आप डाउनलोड ऑफिशियल वेबसाइट से कर सकते हैं। अब उसमें भी अगर आपको पता ना लगे तो जहां पर क्वेश्चन पेपर्स डाउनलोड और आंसर की डाउनलोड का ऑप्शन आता है, उसमें क्वेश्चन पेपर उस लिंक पर जा करके वहाँ पर आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पर किस exam J O I T post code 903 question paper को आप सिलेक्ट कर सकते हैं और कोई भी सीरीज सिलेक्ट करके आपको पूरी पीडीएफ यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। जो आप अभी ये पीडीएफ देख रहे हैं, ऐसी PDF A B C D series सभी की आपको डाउनलोड हो जाएगी एक साथ। तो ये हो गई इसकी बात। और उसके साथ साथ एक और रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है जो कि है क्लर्क का, जे ओ ए सॉरी माफ़ करें, ये क्लर्क का पोस्ट कोड 918 का यहाँ पर रिजल्ट अनाउंस किया गया है पिछले कल ही हमीरपुर चयन बोर्ड के द्वारा। तो इसमें अगर मैं आपको बात बता दूं, जिस इकतालीस हज़ार एक सौ सैंतीस प्रोविजनली यहाँ पर एडमिट किए थे एग्ज़ाम देने के लिए, और उसमें से टोटल चौबीस हज़ार तीन सौ नब्बे कैंडिडेट्स अब्सेंट हुए थे और सोलह हज़ार दो सौ सात बच्चों ने ये एग्ज़ाम दिया था। और उसमें से 119 कैंडिडेट्स को जो यहाँ प्रोविजनली शॉर्ट लिस्ट किया, किया गया आगे फर्दर TYPING TEST के लिए। और इसमें जिन जिन का रोल नंबर है उनके लिए बहुत अच्छी बात है। और इसमें भी आप कमेंट ज़रूर करें कि आपकी एक बार दोबारा से चेक कर लें जो फाइनल रिवाइज्ड आंसर की है उसके अनुसार आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, वो चीज़ भी क्लर्क वाले ज़रूर यहाँ पर ध्यान दें।
और कमेंट ज़रूर करें कि आपकी कट ऑफ कितनी की है। जहाँ तक सुनने के लिए मिल रहा है वहाँ पर 65 प्लस यहाँ पर जनरल अनरिजर्व की कट ऑफ गई है। और क्योंकि पोस्ट मेरे ख्याल से यहाँ पर एक ही पोस्ट जनरल अनरिजर्व की थी तो इसमें 65 प्लस मैट ये कट ऑफ गई है जनरल कैंडिडेट्स के लिए, और बाकी का ईडब्ल्यूएस का शायद यहाँ पर 60 के अराउंड बोला जा रहा है। तो आप ज़रूर एक बार अपनी जो पुरानी आंसर की है उसको चेक कर लें। सबसे पहले तो अपना रोल नंबर चेक कर लें, उसके बाद फाइनल जो आंसर की है उससे अपनी एग्ज़ाम आंसर की उसको टैली कर लें, कितने आपसे न्यू आंसर की के अनुसार कितने आपके वहाँ पर क्वेश्चन बन रहे हैं, कितने सही हो रहे हैं आपके क्वेश्चन, फाइनल मार्क्स आपके कितने बन रहे हैं, तो वो चीज़ आप वहाँ पर टैली कर सकते हैं। पर ज़रूर आप कमेंट करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इससे एक मिनिमम कट ऑफ का पता लग जाता है कि आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है या नहीं होने वाला है। तो उस चीज़ के ऊपर अगर आप अच्छे से कमेंट करोगे तो उसके ऊपर मैं next expected cut off, sorry जो फाइनल कट ऑफ रहेगी वो कितनी तक रहेगी, उस चीज़ के ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। और उसके बाद एक और आंसर की सॉरी नोटिफिकेशन आपको मैं बता दूं, जो J O I T post code 939 था, J O J O I T post code 939 था, उसके बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो उसमें पोस्ट जो है यहाँ पर इंक्रीज़ की गई है। जी हाँ, उसमें पोस्टें जो आपकी इंक्रीज़ की गई हैं। पहले आपकी वन नाइन दो, दो सौ पोस्टें थी जो घटकर अराउंड 196 हो गई थी। पहले 200 पोस्टें थी जो बाद में घटकर 196 के अराउंड हो गई थी, लेकिन उसमें 104 पोस्टें और ADDUP की गई हैं और टोटल पोस्टें जो बन रही हैं वो 300 पोस्टें यहाँ पर आपकी J O I T post code 939 में अब हो गई हैं। और जो जनरल कैंडिडेट्स की जो पोस्टें हैं उसमें शायद 114 पोस्टों के आसपास अब जनरल की हो गई है उसमें J O I T post code nine zero nine three nine में, सॉरी। और बाकी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में भी पोस्टें थोड़ी बढ़ी हैं, वो भी आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं हमीरपुर चयन बोर्ड की वेबसाइट पे। और जो लास्ट फाइनल मैं अगर बात बताऊं तो जेओए का जहां तक मुझे जितने भी मेरे साथी हैं, जितने कैंडिडेट्स हैं, एस्पायरेंट्स हैं, जिनके साथ मेरी बात हुई है, तो उनकी अगर मैं फाइनल आंसर की के बाद फाइनल आंसर की में उनके 2 से 4 क्वेश्चन इंक्रीज हुए हैं। और जो उनके एग्ज़ाम जहां तक मेरे सर्कल में अगर मैं बात करूं तो वहां पर जिनके marks J O I T post code 3 में एक 55 मार्क्स का भी एक कैंडिडेट है, उसका भी उस 842 जो कैंडिडेट सेलेक्ट किया है फाइनल इसके लिए TYPING TEST के लिए, तो उसका भी वहाँ पर नाम रोल नंबर आया है। तो अब ये मैं पिन कर दूंगा, मुझे ये नहीं पता कि वो किस कैटेगरी है, तो जनरल कैटेगरी से बट या अनरिजर्व है या ईडब्ल्यूएस है, तो उस चीज़ को मैं पिन, कमेंट पिन सेक्शन में पिन कर, कर, कर दूंगा। और अगली अगर मैं बात करूँ तो कुछ एक बच्चों का 60 के अराउंड मार्क्स बन रहे हैं, कुछ एक बच्चों के 58 के अराउंड मार्क्स बन रहे हैं, उनका भी इस लिस्ट में जे ओ ए अनरिजर्व की मैं बात कर रहा हूँ, joa post code 903 unreserved category की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें 58 तक तो डन है कि इतनी CUTOFF तो गई है, लेकिन उसके अगर मिनिमम किसी बच्चे का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है तो वो प्लीज़ इस वीडियो में ज़रूर कमेंट करें कि उनका किस तरह से मार्क्स बन रहे हैं, उनकी कैटेगरी कौन सी है। और आगे फर्दर मैं बात करूं अदर कैटेगरीज की, तो वो भी अपनी कैटेगरी को मेंशन करें, अपने मार्क्स मेंशन करें और फाइनल आपके डीवी में कितने मार्क्स लगने वाले हैं वो चीज़ भी एक बार ज़रूर मेंशन कर दे, ताकि ये पता करने में आसानी हो जाए कि फाइनल CUTOFF कितनी रहने वाली है आफ्टर आपके TYPING TEST है। और एक और मैं बात बता दूं, जो फाइनल CUTOFF है, फाइनल CUTOFF जो ये TYPING TEST है, TYPING TEST में बहुत सारे बच्चे यहाँ पर उड़ने के चांसेस मुझे ज़्यादा लग रहे हैं, क्योंकि टाइम स्पेन जो है वो बहुत कम है और उसके बीच में जिन्होंने पहले से तैयारी करके रखी है अपनी TYPING TEST की तो वो अच्छे तरीके से यहाँ क्लियर कर सकते हैं। लेकिन बच्चे आफ्टर CUTOFF, जब CUTOFF आती है उसके बाद तैयारी करना स्टार्ट करते हैं। अभी 24 अप्रैल को यहाँ पर joa post code 939 का एग्ज़ाम है, तब तक तो कोई भी यहाँ पर TYPING TEST की तैयारी नहीं करने वाला, लेकिन उसके बाद बचते हैं आपके पास 10 दिन। 10 दिन में आप कितनी कर टाइपिंग कर पाओगे, ये आपकी जो टाइपिंग स्पीड आप पहले से आपने तैयारी कर रखी है या नहीं करी है उसके ऊपर भी डिपेंड करने वाला है। तो ये थी नोटिफिकेशन, तो इस चीज़ के बारे में मैंने आपको पूरे तरीके से बता दिया। और तब तक के लिए आप सभी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं कि कितने आपके एग्ज़ाम मार्क्स बन रहे हैं, सेक्शन कैटेगरी क्या है, एक बार दोबारा से आपको याद दिला रहा हूँ। और जिनका 24 अप्रैल को joa IT post code 939 का एग्ज़ाम है उनके लिए ऑल द बेस्ट, आपका एग्ज़ाम अच्छे हो जाए और अच्छे से एग्ज़ाम देना। कुछ एक बच्चों का जिसमें 903 में भी सिलेक्शन हुआ होगा और उनका 939 का एग्ज़ाम भी होगा, तो उनके लिए तो बहुत अच्छा है कि वो थोड़ा टेंशन फ्री हो करके यहाँ ये एग्ज़ाम दें। तो ये सारी बातें थी। तब तक के लिए signing off, thank you for watching this video, thank you.